सुबह सुबह सचिवालय पहुंचे cm nitish ने मारी रेड, ड्यूटी से गायब मिले कई अधिकारी। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar कई दिनों के बाद आज अहली सुबह सचिवालय पहुंचे हैं। सीएम सचिवालय पहुंचते ही सबसे पहले अपने चेंबर में गए, वहां की वस्तुस्थिति का जायजा लिया। इसके बाद सीएम के आगमन की सूचना पाते ही अधिकारियों में हड़कंप मच गया। हालांकि सीएम के सुबह सुबह औचक निरीक्षण में कई अधिकारी मौके से गायब नजर आए। दरअसल cm nitish आज अहले सुबह मुख्यमंत्री आवास से निकलकर अचानक से सचिवालय पहुंच गए। सीएम ने सचिवालय से संचालित सभी विभागों के कर्मियों और अधिकारियों की कैबिन का निरीक्षण किया। इस दौरान कई अधिकारी अपनी जगह से गायब मिले। इसके बाद सीएम सीधे अपने कैबिन में पहुंचे और फिर वहां विभागीय कार्यों का जायजा लिया। उसके बाद सीएम फिलहाल सचिवालय में ही मौजूद थे। मालूम हो कि मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार एक्शन में नजर आ रहे हैं। यही वजह है कि सीएम सुबह साढ़े नौ बजे ही वह पुराना सचिवालय पहुंच गए। nitish kumar पुराना सचिवालय पहुंचकर अपने अधिकारियों की उपस्थिति का जायजा लिया। सीएम ने पुराना सचिवालय की कैबिनेट सचिवालय, वित्त विभाग, सामान्य प्रशासन समेत कई विभागों में घूम-घूम कर कर्मचारी और अधिकारियों की हाजिरी का भी जायजा लिया। सीएम के निरीक्षण की खबर सुनकर सचिवालय कर्मियों में अफरा तफरी की स्थिति रही। आपको बताते चले कि हाल के दिनों में कई दफे cm nitish kumar अधिकारियों और नेताओं से मिलने बिना बताए उनके आवास या ऑफिस में पहुंच जाते हैं। कुछ दिन पूर्व ही nitish kumar एक कार्यक्रम से लौटते समय अचानक से जेडीयू के patna स्थित मुख्यालय का दौरा किया था। उस दौरान जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह वहां नहीं थे। हालांकि जब nitish जब वापस निकलने लगे तो ललन सिंह की गाड़ी ऑफिस परिसर में प्रवेश किया। इस पर nitish ने उन्हें बताया कि वे यहां से गुजर रहे थे तो आज ऑफिस देखने चले आए कि कौन-कौन है।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।